पटना हाई कोर्ट में लोक शिक्षकों से संबंधित एक मामला CWJC 13139 of 2021 dispose हुआ है। तो मैं सबसे पहले जो इसमें जो भी पिटिशनर है उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, इसलिए धन्यवाद देना चाहता हूँ कि पहली बार लोक शिक्षकों से संबंधित मामला एक पटना हाई कोर्ट में डिस्पोज हुआ है, जिसमें इस प्रकार से उनको निर्देश दिया गया है कि आप डायरेक्ट जाकर सचिवालय में जो बिहार सरकार के डायरेक्टर हैं उनसे आप मिलें। तो मैं समझता हूं कि लोक शिक्षकों के लिए ये अच्छी बात है कि उनको डायरेक्ट मिलने का उनको कोर्ट द्वारा निर्देश पारित हुआ है। अब चूंकि इसमें जो आदेश हुआ है मैं चाहता हूं उसको पढ़ के बताना, उसका हिंदी भी आपको बताना। तो सबसे पहले इसमें जो भी आवेदक हैं मैं उनको बहुत बहुत सबों को धन्यवाद देना चाहता हूं। In the high court of judicature at Patna civil writ jurisdiction case number तेरह एक उनचालीस ऑफ दो हज़ार इक्कीस, इसमें सुशील कुमार सन ऑफ बिजनेंद्र प्रसाद यादव हैं, ये सुपौल के हैं। विजय कुमार ये ये भी सुपौल के हैं। मिथिलेश कुमार ये दरभंगा के हैं। इसके बाद जन्नी जनिल जय कुमार गांधी ये भी दरभंगा के हैं। ललित कुमार राम ये भी ललित कुमार राम ये भी दरभंगा के हैं। बैजनाथ राम दरभंगा, कैलाश कुमार राय राज मधेपुरा, अरुण राम दरभंगा, टुन्नी कुमारी दरभंगा, महेश मुखिया दरभंगा, विनोद कुमार मंडल मधेपुरा, अशोक कुमार सिंह मधेपुरा, मनोज कुमार शर्मा मधेपुरा, प्रमोद कुमार मधेपुरा, परमीला कुमारी मधेपुरा, राजकुमार महतो पूर्णिया, लक्ष्मण महतो पूर्णिया, सुभाष कुमार पूर्णिया, मोहम्मद हसीम पूर्णिया, पंकज कुमार पूर्णिया, मोहम्मद मारूफ ये रुपौली रुपौली पूर्णिया। उसके बाद चिंतालाल मंडल पूर्णिया, मनोज कुमार पूर्णिया, महेश पासवान मधेपुरा। इसके बाद दीन बंधु सिंह मधेपुरा, शमशाद आलम मधेपुरा, मोहन कुमार मधेपुरा, राजीव रंजन मधेपुरा, सुधीर कुमार मधेपुरा, संजय कुमार मधेपुरा, सुलेखा कुमारी मधेपुरा, भूपेंद्र कुमार पासवान मधेपुरा, अशोक कुमार मधेपुरा, संजय कुमार मधेपुरा, सर्वेंदु रमन मधेपुरा, निर्मल कुमार मधेपुरा, उसके बाद है राजीव कुमार चौधरी मधेपुरा, महावीर प्रसाद कुमार पूर्णिया, सुनीता कुमारी पूर्णिया, अरुण कुमार यादव पूर्णिया, उसके बाद है ब्रह्मदेव विश्वास पूर्णिया, मोहम्मद नैयर आलम पूर्णिया। इसके बाद और भी हैं सुनीता देवी पूर्णिया, मोहम्मद मुख्तार आलम पूर्णिया, हसनैन अख्तर पूर्णिया, चंदन सिंह ये ये चंदन सिंह सन ऑफ जगदीश सिंह, इसका जो और भी एड्रेस है इसमें नहीं मेंशन है। नीरज कुमार निराला बांका, मीरा कुमारी मधेपुरा, नवीन कुमार मधेपुरा, उसके बाद है मिथिलेश कुमार मधेपुरा, निरंजन कुमार झा मधेपुरा, दीपक कुमार मधेपुरा, मुकेश कुमार मधेपुरा, शैलेंद्र कुमार मंडल पूर्णिया, उपेंद्र ठाकुर मधेपुरा, विनोद राम मधेपुरा, मिथिलेश कुमार राणा मधेपुरा, सुभाष कुमार पासवान, इसका भी इसमें एड्रेस उड़ा हुआ है। मोहम्मद नैयर इकबाल मधेपुरा, का काकब सुबराम सुबरम मधेपुरा, उसके बाद है हेमलता मधेपुरा, पवन कुमार मंडल मधेपुरा, इसके बाद है कृष्णा भारती मधेपुरा, नीरज कुमार निराला बांका, और भी हैं इसके अलावा। ये सब पिटिशनर हैं, इनको मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने पटना हाई कोर्ट में एक आदेश करवाया और जो आदेश इस प्रकार है, Coram honourable mister justice Anjani Kumar Saran, oral order है, ये 24/9/2024 का आदेश है। इसमें है heard learned counsel for the petitioners and learned counsel for the state, यानी उनका कहना है कि हमने जो सरकार के वकील हैं उनको भी सुना और जो आवेदक के वकील हैं उनको भी सुना। अब जज साहब का ऐसा कहना है कि at the outset learned counsel for the petitioner seeks liberty on behalf of the petitioner to approach the director primary education government of Bihar new secretariat Patna, respondent number four for redressal of their grievances. यानी ये जस्टिस महोदय कह रहे हैं, इन लिबर्टी छूट दे रहे हैं कि आप जो भी पिटिशनर है डायरेक्टर के पास जाइए, बिहार सरकार के डायरेक्टर हैं उनके पास जाइए। Liberty to sought is grant Granted. Petitioners are directed to approach the respondent number 4 by filing detailed representation within a period of 3 weeks. यानी जब से आदेश पारित हुआ है 3 सप्ताह के अंदर आप अपना रिप्रेजेंटेशन जो सचिवालय में जो डायरेक्टर हैं उनके यहाँ आप फाइल करिए। From today and it is needless to state that on receipt of such representation the respondent number 4 shall consider the same in accordance accordance with law after hearing the parties and pass a a reasoned and speaking order thereon within a period of 10 weeks thereafter. यानी इसमें कहा जा रहा है कि आवेदक जब से आदेश पारित हुआ है तब से 3 सप्ताह के अंदर बिहार सरकार के डायरेक्टर को रिप्रेजेंटेशन देंगे और बिहार सरकार 10 सप्ताह के अंदर इस पर जो भी है आदेश पारित करेगी, यानी इस पर कुछ ना कुछ जो भी है एक्शन ले। उसके बाद इसका चौथा है the present writ petitioner stand dispose of on the stand terms Anjani Kumar Saran justice. ये इस प्रकार से इसमें आदेश दिए हैं। तो अब जो ये केस को देखने समझने के बाद जो समझ में आता है कि ये CWJC number 13139 of 2021, ये बात सत्य है कि इनको कहा गया है कि डायरेक्टर से जाके मिलिए और रिप्रेजेंटेशन फाइल करिए, और बिहार सरकार के डायरेक्टर को कहा गया है जो आप इस पर जो भी है यानी कि एक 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 विथ लॉ, यानी कानून के अनुसार जो भी आपको करना है, यानी नियम का आप पालन करिए। तो इसमें जो भी पिटिशनर हैं अब उनको जो ऐसे तो ये खुद जो करना है किए हैं, करेंगे, आ, लेकिन मुझे जो समझ में आता है कि ये निश्चित ही रिप्रेजेंटेशन फाइल करेंगे, कर दिए भी होंगे। अब चूँकि क्या है कि पहली बार बिहार सरकार के डायरेक्टर के पास इनको जाके मिल के रिप्रेजेंटेशन देना है, तो इशारा ये है कि आप मिलके कुछ ना कुछ बिहार सरकार से आदेश पारित करवाइए। अगर जो भी पिटिशनर हैं सुशील कुमार एंड अदर्स जो भी पिटिशनर हैं, अगर ऐसा कहें कि किसी भी पद पर अगर समायोजन करा लेते हैं तो अच्छी बात है 10 सप्ताह के अंदर। अगर नहीं करा पाते हैं, अगर बिहार सरकार कुछ ना कुछ अगर आदेश पारित कर देती है तो आपको फिर क्या होगा, एमजेसी में आना होगा। एमजेसी में आने के बाद फिर आपको एलपीए में जाना होगा और इस तरह से आपका प्रक्रिया चलेगा। तो मैं समझता हूं कि अगर जो भी आवेदक हैं अगर डायरेक्टर से मिलके कहीं भी अगर समायोजन करवा लेते हैं तो ये बहुत अच्छा कदम होगा। अगर डायरेक्टर बिहार सरकार के अगर समायोजन नहीं करके, जैसे इससे पहले भी मिहिर कुमार झा साहब का आदेश था, उसमें भी कहा गया था कि आप रिप्रेजेंटेशन प्रधान सचिव के यहाँ फाइल करिए।
तो फिर उसको क्या था कि बिहार सरकार ने रिजेक्ट कर दिया था। तो इसमें ऐसा कहा गया है कि आप जाके मिलिए और उनको समझाइए। अगर समझाने में जो भी लोक शिक्षक सफल हो जाते हैं, चूँकि 10 सप्ताह का आपके पास टाइम होता है, यानी कि 10 सप्ताह का आपके पास ढाई महीने का टाइम है, आप इस बीच में अगर डायरेक्टर को कन्विंस करा देते हैं, अगर कहीं समायोजन कर लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको यहाँ से फिर या तो फिर से आपको सी डब्ल्यू जे सी में जाना होगा, अगर सी डब्ल्यू जे सी में नहीं जाते हैं तो फिर एम जे सी में जाना होगा, फिर आपको एल पी ए में जाना होगा, तब सुप्रीम कोर्ट का रास्ता आपको तय करना होगा। तो जो भी इसमें पिटिशनर हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। आशा और उम्मीद करता हूं कि आपके पास ढाई महीने का समय है, ढाई महीने के अंदर आप जो भी सरकार सरकारी विभाग है अगर उनको आप समझा पाने में सफल हो जाते हैं, कहीं ना कहीं आप समायोजन अपना करवा लीजिए। अगर समायोजन हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर किसी एक को भी हो जाता है तो उस आधार पर सबों का हो जाएगा, नहीं तो फिर क्या होगा, फिर आपको M J C L P A से गुजरना होगा। तो ये जो आदेश है, मैं समझता हूँ कि जो भी पिटिशनर है आपको कोर्ट के कथनानुसार, जस्टिस महोदय के कथनानुसार ये जब से आदेश पारित हुआ है तब से आप 10 यानी कि 24 नौ 2024 को ये आदेश पारित हुआ है, तो तब से बिहार सरकार के पास समय है कि वो यानी कि 10 सप्ताह के अंदर कुछ ना कुछ आदेश पारित करे, या तो समायोजन करे। समायोजन इन इन पिटिशनरों का अगर नहीं समायोजन हो पाता है तो कुछ ना कुछ आदेश पारित करे। तो जो भी आदेश अगर ये पारित अगर बिहार सरकार या बिहार सरकार के डायरेक्टर करते हैं तो फिर उस आदेश को लेकर क्या है कि या तो सी डब्ल्यू जे सी में ये जाएंगे, या नहीं तो फिर क्या होगा कि एम जे सी में जाएंगे, या नहीं तो फिर उसके बाद एल पी ए में जाएंगे। तो जो भी बिहार के लोक शिक्षक हैं वो समझदार हैं। मैं समझता हूं कि इनको अब समझ हो गया है, ज़्यादा इनको समझाने का ज़रूरत नहीं है। तो C W J C number तेरह एक उनचालीस यही है कि करो या मरो, या तो डायरेक्टर से आप कहीं भी मिलके समायोजन करवा लीजिए, समायोजन हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर आपको क्या होगा कि सरकार अगर आदेश पारित करे, अगर सरकार कहे कि मैं आपको समायोजन करने के लिए मैं तैयार नहीं हूं, तो फिर एम जे सी में जाना होगा, फिर मैं समझता हूं दो साल लगेगा, फिर एल पी ए में जाना होगा, फिर उसमें एक साल लग जाएगा। तो आपके पास मौका है, ढाई महीना के अंदर आपने तो रिप्रेजेंटेशन अवश्य फाइल कर दिया। अब बिहार सरकार से आप कुछ ना कुछ लिखाएं, अगर वो आपकी बातों को मान लेती है तो अच्छी बात है, नहीं मानती है तो आप एम जे सी या एल पी ए के लिए तैयार रहें। तो यही इसमें आदेश है। अब बिहार के लोक शिक्षकों को कमेंट करना है कि ये आदेश जिसमें बिहार सरकार के डायरेक्टर के पास रिप्रेजेंटेशन फाइल करने के लिए कहा गया है, रिप्रेजेंटेशन फाइल तीन सप्ताह के अंदर करने के लिए कहा गया है जब से आदेश हुआ तब से, और सरकार ढाई यानी कि दस सप्ताह के अंदर उनको जो निर्णय लेना है या तो समायोजन करे या कुछ ना कुछ आदेश पारित कर दे कि मैं या करूंगा या नहीं करूंगा। तो फिर ये आवेदक जो उचित कदम होगा या तो एमजेसी में जाएंगे, फिर एलपीए में जाएंगे, या नहीं तो फिर से फ्रेश रिट में जाएंगे। तो समझदार को इशारा काफ़ी है। बिहार के सभी लोक शिक्षकों को ये CWJC jurisdiction case number तेरह एक उनचालीस ऑफ दो हज़ार इक्कीस, जिसमें जो आदेश हुआ है, आदेश का है चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस को आदेश हुआ है। ये जानकारी आपको कैसा लगे कमेंट करेंगे। ये चैनल आपको देखने के लिए धन्यवाद।